हाय फ्रेंड्स, ये जो Vampire Ke Bandhan, इसमें मैं दो तीन सब्जेक्ट पे काम करने वाली हूँ। Divine Masculine की थोड़ी एनर्जी भी बता रही हूँ आपको इसमें। मैंने ड्रीम में कुछ चीज़ें नोटिस की, बहुत लोगों के लाइफ में जो सोलमेट रिटर्न आ सकते हैं, अब आप उसको एक्सेप्ट करो ना करो ये आपके ऊपर है। ओके, कुछ लोगों के सोलमेट जो भाई वैम्पायर निकले, आप तो बच के रहो उससे। ओके, फॉल्स हो या सोलमेट हो, जो भी कोई कनेक्शन, मतलब Divine Masculine के सिवा कोई कनेक्शन काम नहीं कर सकता। भले ही जब एनर्जी बैलेंस होगी तो आपका हारमोनियस रीयूनियन भी हो सकता है, बट तब तक आप सोचते हो कि भाई मैं क्यों सफ़र करूँ, मैं किसी कनेक्शन से हीलिंग चाहती हूँ, उल्टा आप जो है रिवर्स में चले जाते हो, एनर्जी आपकी लो हो जाती है। मैं कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ। तो वैम्पायर्स जो होते हैं वो काली शक्ति से मतलब संबंधित होते हैं, मतलब पिशाचों से संबंधित, एक तरह के पिशाच ही वो होते हैं। और ये भी हो सकता है कि अब ये बताना बहुत ही मुश्किल है कि वैम्पायर सोल जन्मजात ही कोई पिशाच होता है या कोई पिशाच उसके अंदर एंट्री मारता है। ओके, तो ये मुझे तो अब तक जितने साइन मिले हैं उसके हिसाब से उसके अंदर पिशाचों ने तो एंट्री मारी ही मारी है, बट वो रियल में भी क्या है ये मैं बताना मतलब बहुत ही मुश्किल है कि या जन्मजात ही ये पिशाच होते हैं या इनके अंदर सिर्फ पिशाच रहते हैं। एट ए टाइम आप देखोगे कि आपके वैम्पायर सोलमेट फ्रेंड होगा, उसके अंदर कई सारे भूत भी, प्रेत भी, आत्माएँ भी, पिशाच भी, जिन भी रह सकते हैं, क्योंकि वो चुनते ही ऐसे सोल को है जो कि बहुत लॉजिकल माइंड है, थ्री डी माइंड सेट का है। खाना पीना, ऐश करना, सेक्सुअल लग्जरीज, शराब पीना, मांस मटन खाना, ये जिन जो लोग इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटीज़ देते हैं, समटाइम्स Divine Masculine भी जब ऐसा करते हैं वो देखते हैं कि भाई कई सारी नेगेटिव एनर्जीज जो है उनके अंदर एंटर कर जाती है, घर बना लिया जाता है जैसे उनको। और ये मुझे आज ड्रीम में कुछ मैसेजेस मिले। ओके, देखिए आप क्या आपसे भी रेजोनेट होते हैं। मेरी एक रिलेटिव की सोल थी, मतलब जो कि बहुत ही लस्टफुल थी और बहुत ही ज़्यादा, मतलब और सारे नेगेटिव थॉट्स उनके, मतलब किसी के लिए भी अच्छा ना सोचना वगैरह वगैरह। तो ये मतलब लस्टफुल बहुत ही ज़्यादा थी, मतलब और कहीं ना कहीं से वो सेम जेंडर होते हुए भी जो है पता नहीं क्यों बट मेरी तरफ मतलब अट्रैक्टेड कैसे थी ये तो मुझे नहीं पता, बट खूबसूरत समझती थी, उनके हिसाब से मैं जो हूँ खूबसूरत थी। बट I was really, मतलब मैं इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी अवेयरनेस में नहीं थी कि उनके दिमाग में ऐसा क्या चल रहा है। लेकिन मरने के बाद वो सोल जो है मेरी सोलमेट के शरीर में घुस गई और सोलमेट के थ्रू वो ऑपरेट करने लगी, अट्रैक्ट करने लगी और अट्रैक्ट होने लगी।
तो शिव ने मुझे मतलब जैसे उनका जो घर था जहाँ वो रहते थे वहाँ मुझे बहुत बड़ा शिवलिंग आकाश से जो है उसके ऊपर धारा बरस रही है और उसके ऊपर भगवान शिव का साक्षात चेहरा दिख रहा है। मतलब अब शिव से बर्दाश्त नहीं हुआ कि ये बता रहे कि देखिए ये जो आत्मा है ना तेरे पीछे पड़ी हुई है और ऐसी गंदी है, लस्टफुल है और ये तेरे सोलमेट के थ्रू तुझे जो है परेशान कर रही है। तो ये आ, मतलब जो एक्सट्रीम अट्रैक्शन तेरे सोलमेट तेरे लिए फील कर रही है, एक्चुअल वो जो है ये आत्मा उसके अंदर एंटर करके मतलब उसके शरीर को कंट्रोल कर लिया है, सोलमेट की जो शरीर है उसको कंट्रोल कर लिया गया है और ये ऑपरेट कर रही है। ओके, ये ऑपरेट कर रही है, ये जो है आपके शरीर पे अट्रैक्टेड है, आपके मतलब प्राइवेट पार्ट्स पे अट्रैक्टेड है। ये जो है उसने सिर्फ यूज़ किया है सोलमेट की बॉडी का। तो मैं समझ गई कि भाई कुछ तो गलत है जो कि, और इसलिए वो जो है सोलमेट के थ्रू भी ब्लैक मैजिक करा रही थी। सोलमेट भी पहले से ऐसी थी, तभी तो इसका शरीर उसने चुना। मतलब बहुत इजी था कि वो सोलमेट का शरीर चुन सके, क्योंकि मैंने बहुत अपनी जो वैम्पायर सोलमेट है उसको बताया था कि भाई तुम नॉनवेज मत खाओ, तुम ड्रिंक मत लो, तुम इन चीज़ों से ऊपर उठो। तो ये बोलती थी कि ये सब चीज़ें नेचुरल है और मैं जिस प्रदेश में रहती हूँ वहाँ पे तो जो है नॉनवेज बहुत ही आम चीज़ है, तुम्हारी वजह से मैंने जो है एटलीस्ट हफ्ते में चार दिन बंद कर दिया है, मैं तीन दिन ही खाती हूँ। तो ये मेरे लिए बहुत ही शॉकिंग था। बट उसको भी मतलब उसके ऊपर भी कई डार्क अटैक होते थे, जैसे उसको काली बिल्ली बोलते हुए देखना या कुछ ऐसे कोई इंसान उसके साथ सेक्सुअल रिलेशन डीमन बना रहा है, ये सब उसको दिखता था। और मुझे डायरेक्टली ऐसा विजन दिखते थे कि कोई जैसे गॉड डेमन हो उसके साथ रिलेशन बना रहा है। बट मैं उसको कई बार बताती थी, वो इस चीज़ को जो है नज़रअंदाज करती थी, उसको सीरियसली नहीं लेती थी। तो इन डीमंस ने जो है उसका दिमाग कम्प्लीटली मतलब हैक कर चुके थे कि अब वो जो है वही कर रही थी जो वो डीमंस चाहते हैं। तो ये पूरी तरह इसको लस्ट में डुबो दिया था। तो कुछ बंधन होते हैं दोस्तों जो हमको जो है TWIN फ्लेम्स को चाहिए कि वो ना किसी का खाना खाए, ना किसी से कोई गिफ्ट ले, और ऐसा कुछ रहे कि अवेकनिंग के बाद जो है किसी से एनर्जी शेयर ना करे, ज़्यादा दोस्ती, ज़्यादा मोहब्बत, ज़्यादा आना जाना, बिल्कुल ये आपको जो है भगवान से ही अटैच रहना चाहिए। अगर ऐसा मैं बोलूँ तो ये झूठ नहीं होगा। मैंने देखा कि जब मेरी फ्रेंड मुझसे मिली, उसने जो है मेरे एक्चुअल मेरे पायल पाया पाँव में एक पायल है जो कि मैंने पसंद से पहनी है और मेरे न्यू थी वो तब, तो आई वॉज़ नॉट इंटरेस्टेड कि कोई आ, मुझे उस टाइम पे पायल गिफ्ट करे, क्योंकि मेरी ऑलरेडी जो पायल थी मैंने अपने पसंद से ली थी।
लेकिन उसने उस टाइम पे मुझे पायल गिफ्ट की तो मुझे ऐसा लगा कि भाई इसका मन रखने के लिए मुझे ये पहन लेना चाहिए। तो उसी ने मुझे वो पहनाई थी और ये कुछ ना कुछ बंधन डालते हैं दोस्तों। मतलब इन्हों इन्होंने क्या किया कि मेरे पैर में, खासकर पैर में लगता है ये ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है। पैर में पायल बांधी, हाथ में धागा बाँध दिया, गले में रुद्राक्ष बाँध दिया, मतलब हर तरीके से आपको बाँध दिया। और जब ऐसा कुछ बंधन डाला जाता है, बाँध दिया जाता है, उसके बाद आप लिटरली उनके इशारों पे नाचना शुरू कर देते हो। मतलब आप अब उनकी किसी भी बात के लिए ना नहीं कह सकते, क्योंकि अब आप जो है बंधन में हो। और मैं, मुझे बहुत दिन से साईं बाबा से गाइडेंस मिल रही थी कि भाई तुम कोई पर्सन है जो तुम्हें गाइड करेगा, तुम वहाँ पे जाओ। और मैं मतलब महीना हो गया, पंद्रह दिन हो गया, मैं नहीं जा पाती थी, ओके, मतलब नहीं जा पाती थी। एक दिन मैं जब नहा रही थी, वो पायल जो है अपने आप ही टूट गई। और उसी एक घंटे में मैंने डिसीजन लिया कि मुझे जाना है। मतलब देखो, जब बंधन बाँध दिया होता है ना, तो ना आप कोई उपाय कर सकते हैं, ना कुछ और कर सकते हैं। मतलब जब तक इस बंधन में आप रहोगे तो कोशिश कीजिए कि किसी से कोई गिफ्ट ना ले, चाहे कपड़ा हो या जो भी हो। तो मैं, मुझे रुद्राक्ष की माला बहुत पसंद आई थी, तो मैं बहुत सोच रही थी क्या मैं इसको उतार दूँ। फिर साईं बाबा के गाइडेंस पे मैंने उसको उतार दिया। अभी भी लगता है नमक के पानी में डालूँ या उसका धागा चेंज कर दूँ या क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आता। लेकिन बाबा ने जो गाइड किया कि मत पहनो, तो मैंने नहीं पहना उसको। धीरे धीरे मतलब कुछ ऐसा किया जाता है कि भाई आपको जो चाहिए वो पहले ही गिफ्ट कर दिया जाता है। मतलब आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है, मानो अब आप उन्हीं के कपड़े पहनोगे, उन्हीं ने भेजा हुआ खाना खाओगे। इस तरह से मतलब बंधन इतना डाल दिया जाता है कि आप पूरी तरीके से मतलब वशीकरण में आ जाते हो। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि भाई इतने सारे गिफ्ट्स भेजे हैं, जो कपड़े हैं, क्या है। तो मैं अगर उसको रिटर्न गिफ्ट कोई देती थी या कुछ गिफ्ट देती थी तो वो दस गिफ्ट और दे देती थी। तो मुझे समझ में नहीं आता था कि मैं आ, कैसे ये बैलेंस करूँ, क्योंकि मैं उसको एक गिफ्ट देती थी, वो मुझे दस गिफ्ट दे देती थी। उल्टा <laughs> मतलब मतलब वो चढ़ी हुई रहती थी हमेशा कि वो बस ज़्यादा ही करती थी ओवर। मुझे किसी तरह से लगता था कि भाई जो गिफ्ट भेजा है उसका जो कीमत है मैं इसको फॉरवर्ड कर दूँ रिटर्न गिफ्ट देके, बट ऐसा होता नहीं था क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही गिफ्ट देने में माहिर थी।
मुझे थोड़ा सा मतलब शक होने लगा कि क्या ये कपड़े मुझे पहनने चाहिए या ये मुझे फेंक देने चाहिए, डोनेट करने चाहिए, जला देने चाहिए, उसने कुछ गिफ्ट भेजे। तो मुझे लगा कि भाई अगर किसी चीज़ में कुछ ऐब होगा, कुछ गलत होगा तो भगवान खुद मुझे बता देंगे, गाइड करेंगे, ये मुझे विश्वास था। तो मैंने आज कुछ ड्रीम देखे जिसमें मैंने Divine Masculine की भी एनर्जी देखी। उसको कहीं से शक है, ओके, उसको कहीं से शक है कि भाई अ, मेरी जो डीएफ है शायद फिर से किसी सोलमेट कनेक्शन की तरफ अट्रैक्ट हो रही है या जाना चाहती है या मुझे छोड़ देना चाहती है। तो कुछ ऐसा जब आप किसी के दूसरों के ख्यालों को जब एनर्जी पिक करते हो तो उसमें जो है आपको ऐसा दिखाया जाता है जैसा वो पर्सन सोच रहा है, ओके। जैसे मैंने आज एक ड्रीम देखा, उसमें देखा कि मैं अपनी सोलमेट को बोल रही हूँ कि तुम एक बेबी अडॉप्ट करो और अडॉप्ट करके मुझे दे दो, ओके, क्योंकि मुझे बच्चे बहुत पसंद है। अगर तुम ऐसा करती हो तो मैं तुम्हारे पास वापस आ जाती हूँ, जबकि मेरे मन में ऐसा कुछ भी नहीं है, ओके, मेरे मन में ऐसा कुछ भी नहीं है। और सपने में ऐसा दिख रहा है और मैं जो हूँ किसी आ, मैंने देखा कि जो रिलेटिव की सोल थी जिसने इसकी बॉडी पे कंट्रोल कर रखा था, भगवान ने उस आत्मा को सबक सिखाया, उसके जो है प्राइवेट पार्ट्स काट दिए। और मैं मतलब लिटरली मतलब देवियों का झुंड जैसे गरबा खेलते हैं ना, तो मुझे पूरी देवियाँ सर्कल में दिखाई दी। मतलब जो मान लो सौ डेढ़ सौ होंगी, बहुत बड़ा देवियों का सर्कल। अब कौन सी देवी कौन कौन सी थी ये तो मैं नहीं देख पाई, बट वो पूरी गॉडेसेस थी और उन्होंने बहुत बड़ा राउंड सर्कल किया था। मतलब ये राउंड सर्कल बता रहा था कि यू आर प्रोटेक्टेड, तुम जो हो प्रोटेक्शन में हो, तुम्हारा कोई बाल बाका नहीं कर सकता और इस आत्मा ने तुम्हारे ऊपर बुरी नज़र डाली है, मतलब इसीलिए इसके प्राइवेट पार्ट्स मतलब काट दिए जैसे। तो मतलब और मेरी सोलमेट भी उस मतलब लेडी को देख रही है, उस आत्मा की लेडी को देख रही है और मेरे पास जैसे शिवलिंग है बहुत सारे, ऐसा मैं देख रही हूँ। उसके बाद मैंने देखा कि भाई हम, मैं और मेरी जो वैम्पायर सोलमेट है, हम किसी बस में जा रहे हैं और बस के बाहर मैंने देखा कि जो है बाहर शेर है, ओके, एक शेर दिखा फिर दूसरा शेर दिखा। क्या होता है ना कि Divine Masculine जो होता है शेर के रूप में Divine फेमिनाइन के ड्रीम्स में आता है स्टार्टिंग में। तो जब मतलब वो जैसे ईगो में होता है, अपने पावर में होता है, दिल की नहीं सुनता, लेकिन फिर भी वो समझने लगता है या ऐसा होता है कि वो Divine फेमिनाइन की ओर कुछ ज़्यादा ही अट्रैक्टेड हो जाता है, उसके वश में हो जाता है। तो जैसे कहा जाता है ना कि शेर जो है पूरी दुनिया के लिए शेर है, ओके, सब किंग है, राजा है, लीडर है, सब उससे डरते हैं। लेकिन जो उसका अपना ही बच्चा होता है वो उसको काटता है, उसकी बॉडी पे खेलता है, नाचता है, कुछ भी करता है, लेकिन शेर उसका बाल भी बाका नहीं कर पाता, ओके। तो उस तरह से क्या होता है कि Divine फेमिनिन के लिए भी पहले वो शेर ही रहता है। शेर, जैसे मुझे ड्रीम्स आते थे कि मैं शेर को हक करके सो रही हूँ, ओके, और मुझे लगा जैसे कोई पिलो है या कुछ है, और मैंने आंखें खोली तो अरे बाप रे ये तो शेर है। तो मैं डर के पीछे हट गई। लेकिन मैंने देखा कि भाई शेर तो कुछ नहीं कर रहा, मेरे ऊपर ना अटैक कर रहा है ना कुछ और कर रहा है। मैं जो बहुत डरती थी अपने डीएम से जो है बहुत डरती थी, और वो शेर के रूप में मेरे ड्रीम में आता था। और उसके बाद मैंने <laughs> देखा कि मैंने जो है शेर, मानो जैसे कुत्ता पालते हैं ना, कुत्ते को लेके घूमते हैं, वैसे मैं शेर को लेके, शेर के गले में पट्टा है, चै, चैन है, उस चैन को मैं पकड़ के शेर शेर मस्त जो है गुलामी उसने एक्सेप्ट कर ली और मेरे घर में आ रहा है वो। मतलब शेर के रूप में ही Divine Masculine आता है स्टार्टिंग में। और बाद में मैंने देखा कि भाई किसी कारण मैंने उल्टा जवाब दिया था अपने डीएम को, बहुत सारे उल्टे जवाब दिए थे, तो डीएम को बड़ा गुस्सा आया था और वो जैसे मेरे घर के बाहर मतलब गुर्रा रहा था, शेर ही गुर्रा रहा था, बहुत बड़ा शेर जो है गुर्रा रहा था। वहाँ थर्ड पार्टी को जो है बिच के रूप में, मतलब फीमेल डॉग के रूप में दिखाया गया। मतलब यहाँ पे साफ-साफ बताया गया कि ये जो है तुम्हारा Divine Masculine जो है एक Divine सोल है, वो एक रियल लीडर है, शेर है, और उसकी कॉपी करने वाली, मतलब उसकी जो पार्टनर है जो कि इस थर्ड डायमेंशन में, वो शेर की कॉपी कर रही है, मतलब खुद को शेर बता रही है, खुद को Divine फेमिनाइन बता रही है, खुद को एक ग्रेट लेडी बता रही है, पर अंदर से उसने जो है ऊपर से सिर्फ चोला पहन के रखा है शेर का, अंदर से ये फीमेल डॉग है। इस तरह से मतलब आपको बताया जाता है कि क्या कैरेक्टरिस्टिक है थर्ड पार्टी की, क्योंकि आप ऊपरी दिखावे में आ जाते हो। कई बार Divine फेमिनाइन जो है बहुत रिस्पेक्ट करती है डीएम के वाइफ को भी, और उसको वो Energy देती रहती है, प्यार वाली Energy सेंड करती है। आप मानो कई बार हो सकता है कि डीएम की वाइफ आपकी फ्रेंड हो और आप उसको इतना प्यार करते हो, उतना प्यार करते हो, आपकी Energy जाती है। इसलिए आपको ड्रीम में साफ-साफ बताया जाता है कि कौन क्या है। तो इस तरह बार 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 मेरे डीएम जो है मुझे शेर के रूप में दिखाई देते थे। फर्स्ट टाइम जब मुझे टावर मोमेंट आया तो एक सफ़ेद शेर कूद के मेरे पास आ रहा है। उस टाइम पे एक ही टाइम पे सफ़ेद शेर दिखाई दिया, बाद में नॉर्मल शेर ही दिखाई दे रहा, ब्राउन वगैरह ऐसे दिखाई दिए थे।
तो मुझे लगा कि आजकल मेरा डीएम शेर के रूप में मेरे ड्रीम में नहीं आता है, इसके मतलब इसका मतलब वो जो अब गाय बन गया है, जैसे मतलब उसकी एनर्जी अब जो है आ, मेरे लिए अब उस वो शेर नहीं है अब। और नॉट ओनली मी बट उसकी एनर्जी चेंज हो गई, ऐसा मैं महसूस कर रही हूँ। ओके, एनर्जेटिक लेवल पे महसूस हो रहा है कि वो अब पहले जैसा नहीं था, मतलब जितना ईगो इगोइस्टिक एरोगेंट, गुस्से वाला, बहुत ही मतलब गुर्राने वाला, उस तरह से अब वो ऐसा नहीं, मेरा मतलब मन कहता है, आत्मा कहती है। लेकिन कहीं से तो ऐसा लग रहा है कि Divine Masculine की जो आ, ऐसा लग रहा है ओके कि कहीं नहीं कहीं ना कहीं हो सकता है कि किसी ने उनके कान भरे हैं, किसी ने गलतफहमी फैला रखी है, या आपकी किसी चीज़ को उन्होंने गलत मतलब निकाल लिया है, इसलिए वो जो है मिसअंडरस्टैंडिंग्स में है कि भाई उनको ऐसा लग रहा है कि मेरी डीएफ जो है फिर से किसी सोलमेट के कनेक्शन में फंस रही है और मैं उस बस में अपनी सोलमेट के साथ जा रही हूँ और सारे बाहर शेर को देख के मैंने जो है खिड़की का दरवाज़ा लगा लिया, मतलब उनसे कट के हम जा रहे हैं, मतलब शेर के रूप में फिर से वो दिखाई दे रहा है, मतलब गुस्सा आ रहा है उसको, ईगो आ रहा है कि मुझे छोड़ के जा रही है। ओके, तो एक गुस्सा उसको आया है, इसलिए वो शेर के रूप में फिर से दिखाई दिया, जबकि दो साल आई थिंक हुए, एक डेढ़ एक साल तो हो ही गया, वो कभी मुझे शेर के रूप में दिखाई नहीं दिया था। मुझे लगा वो ना इतना डीएफ के लिए पिघल गया है कि फिर से वो शेर के रूप में नहीं दिखाई देगा, लेकिन टाइगर अभी ज़िंदा है। ओके, इस तरह से <laughs> मतलब उसके अंदर का अभी भी वो जो है अग्रेसिव हो सकता है, वो सिर्फ प्यार में पिघल गया है, लेकिन जब डीएफ उनसे दूर जाती है तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाता उस चीज़ को, इसलिए वो फिर से शेर के रूप में आ जाता है। उसमें मुझे सर्च करना पड़ेगा। उसमें मैंने देखा कि फ्रंट सीट पे बहुत सा, सामने जो है एक लेडी बैठी हुई है, लेकिन वो कांच जैसे टूटे हुए हैं, मतलब टूटा हुआ ऐसे दिखने क्रश दिख रहा है, जैसे कोई कैरी बैग क्रश हो जाता है उस तरह से वो कांच दिख रहा है। तो उसको संभालने की कोशिश वो लेडी कर रही है या मैं कर रही हूँ, ऐसा कुछ दिखाई दिया। तो उसका क्या मतलब है टूटे हुए कांच का, वो मुझे नहीं समझ में आया, मुझे सर्च करना पड़ेगा। टूटा हुआ नहीं एग्जैक्टली, ऐसा क्रश दिख रहा था, मतलब मानो प्लेन नहीं है, टूट सकता है, गिर सकता है और उसमें से शेर न कहीं आ जाए, इसलिए मैं उसको हो सकता है कि कोई झरोका बाकी है, कहीं से आपका Divine Masculine आपको हैक कर रहा है, ये भी हो सकता है। मुझे हमेशा Daubtful लगता है कहीं वो मेरा नंबर हैक तो नहीं कर रहा, व्हाट्सअप हैक तो नहीं कर रहा, पता नहीं कैसे, या Subconscious लेवल पे आप एक दूसरे के मैसेज समझ जाते हो। जैसे मैं अपनी सोलमेट फ्रेंड से बात कर रही थी, वो सब कुछ मेरे डीएम तक पहुँच जाता है ऑटोमेटिक, और वो जो ड्रीम में मुझे दिखता है कि तुम जो लंबी बातें कर रही हो अपनी सोलमेट से, मेरा डीएम जो है हंस के देख रहा है, नोटिस कर रहा है और हंस रहा है। उस समय मुझे ऐसे भी ड्रीम आए कि अब वो बदल चुका है, अब उसको पश्चाताप हो रहा है। और जो है हमेशा कार दिखाई जाती है, ओके, ड्रीम में हमेशा कार दिखाई जाती है। तो किसी ने उसका मीनिंग मुझे बताया कि वो मन में सोच रहा है, ओके। जब मैं सेपरेशन में अपने घर में आ गई तो मुझे दिखाई दिया कि भाई वो एक कार लेके जो है मेरे द्वार पे खड़ा है, मुझे मिल, जैसे लेने के लिए आया हो, मिलने के लिए आया हो, लिटरली ले जाने के लिए आया हो, इस तरह से उसके इंटेंशन दिख रहे थे। और बार बार वो जो जब गुस्सा आया उसको फिर कार में ही वो चला जाता है, मतलब मन उसका उठ गया इस तरह से। और फिर उसमें दिखाई दिया कि वो मुझे लेने आए हैं और कार में मैं उसके साइड में बैठी हूँ। मतलब उसको वो सब समझ में आता है, आप उसे बताओ ना बताओ, आप उससे कनेक्टेड हो, एक ही आत्मा है, तो उस पूरे Subconscious लेवल पे आपका माइंड आत्मा एक ही होने की वजह से जो है सारे मैसेजेस उस तक पहुँच जाते हैं आपके Divine Masculine को। तो आप अभी TWIN-FLAME कनेक्शन में कुछ भी नहीं छुपा सकते, आप लाख चाहो आप उससे कुछ भी हाइड नहीं कर सकते। तो मतलब इस वक्त की एनर्जी ऐसी है दोस्तों कि Divine Masculine के मन में कुछ तो शक का कीड़ा है, ओके। और ये जो सोलमेट है ये आपका पीछा, मतलब मैंने किसी से पूछा था भाई कि आ, तो उन्होंने कहा ये आपको कभी छोड़ेगी नहीं, क्योंकि ये past life कनेक्शन है आपका जो पूर्व जन्म से पीछा करते हुए आया है, मतलब इसका जन्म का पर्पज़ ही है आपको पाना, तो ये छोड़ेगी नहीं कभी आप को। लेकिन ये वैम्पायर एनर्जी में क्यों है, इस सबसे बड़ा मेरा दुख है। एटलीस्ट मैं उसको फ्रेंड के रूप में तो रखती, बट वैम्पायर होने की वजह से जो है मैं मतलब मरने की कगार पे आ जाती हूँ, इसलिए मैं डर के उसके पीछे हट जाती हूँ। बहुत सारे दोस्तों मन से इन्होंने जो है Divine Masculine ने थर्ड पार्टी को निकाल दिया है और आपको मन से एक्सेप्ट कर लिया है। थर्ड डायमेंशन में वो चीज़ कब होगी I don't know, but मन से Divine Masculine ने आपको एक्सेप्ट कर लिया, इनको उसलिए इसलिए उसको ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है कि ये जो है आ, मुझे छोड़ के जा रही है। बट इसके अंदर हिम्मत नहीं कि आपको कॉल करे, फ़ोन करे, बात करे <laughs> ओके, पूरा बैंड बजा रखा है। वो जो बस है जिसमें मैं अपनी वैम्पायर सोलमेट के साथ जा रही थी, मैंने देखा कि कहीं एक मंदिर है और सारे लोग जो है बस के अंदर के उस मंदिर को अपने कपड़े डोनेट कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि जो ज़रूरतमंद है उस मंदिर से जो है वो कपड़े उठा सकता है, मतलब मदद ले सकता है। तो कहीं ना कहीं मुझे मतलब ये गाइड किया गया है कि तुम्हारी फ्रेंड ने जो तुमको गिफ्ट दिए हैं कपड़े, तुम उसको कहीं पे डोनेट कर दो। तो मेरे मन में भी ये ख्याल आया था, लेकिन फिर मैंने सोचा यार उसके अंदर जो एनर्जी है, मतलब रॉन्ग एनर्जी अगर किसी ने डाली है उन कपड़ों के अंदर, तो ऐसे कपड़े किसी और को गिफ्ट देना मतलब निगेटिव एनर्जी देना। तो मैं करूँ तो क्या करूँ। अब मैं ऊपर के घर में रहती हूँ, मुझे पता नहीं मन से उन कपड़ों को जलाना अच्छा नहीं लगा था, क्योंकि उस समय जो भी हो प्यार से वो दिए गए थे।
और आपके कार्मिक ने ना आपके लिए कभी गिफ्ट नहीं दिया, ना आपने डीएम ने आपको कभी गिफ्ट दिया, ना आपके घर वालों ने आपको कभी गिफ्ट दिया। तो एक बहुत प्यारी सी याद होती है जो कि इस तरह जला डालना भी ठीक नहीं लगता है। तो करे तो क्या करे, इस तरह से मेरा हाल हो गया कि और मैं कहीं ना कहीं रिवेंज, ओके, क्योंकि मेरे कार्मिक ने मेरे लिए कुछ नहीं किया, मेरे घर वाले ने कुछ नहीं किया मेरे लिए, तो और ना मेरे डीएम डीएम ने मेरे लिए कुछ किया, तो मैं उस रिवेंज में भी वो पहन लेती थी उसने दिए हुए कपड़े। तो इस इस लेवल पे वो कंट्रोल कर लेते हैं आपको कि आप जो है आप उनके मतलब वैम्पायर जब आपसे कनेक्ट होते हैं, एक तो सुबह से लेकर मिडनाइट हो या कुछ भी हो, कभी भी फ़ोन करेंगे, ये पूरी तरह से हैक कर लेंगे आपको, आपकी सारी चीज़ें हैक कर लेंगे। अब आप उनके इशारों पे नाचते हो, बंधन डाल दिया, मतलब पैर, पैर में चैन पहना दिया या पैर में बंधन डाल दिया। बहुत लोग ऐसा करते हैं कि पैर में ही कुछ कर देते हैं कि बंधन डालते हैं, पैरों पे ऊपर बंधन डाला जाता है। तो जिस दिन वो पैर के चैन ऑटोमेटिक टूट गई, उस दिन वो बंधन टूटा, उस दिन मुझे कहीं से गाइडेंस मिला, रियलिटी समझ में आई, मैं उसको फॉलो कर पाई। अदरवाइज़ जब मुझे सब कुछ समझ में आ रहा था लेकिन मैं एक्शन नहीं ले पा रही थी, लेकिन जिस दिन वो पायल टूटी उसी दिन से मैंने एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया। इसलिए कभी भी जो है अवेकनिंग के बाद कोई भी गिफ्ट अगर मिले तो उसके ऊपर बहुत नज़र रखिए कि उस किसी से गिफ्ट मिला है तो उसके बाद क्या चेंजेस, अगर आपको लगता है तो वो गिफ्ट आप अपने पास मत रखो। अब मेरे लिए सवाल ही है कि मुझे रुद्राक्ष की माला बहुत पसंद थी, अब मैं उसको बहा दूँ या क्या करूँ उसका, ओके, जो मुझे गिफ्ट मिली है। डीएफ की एनर्जी ऐसी है दोस्तों कि डीएफ मतलब तंग आ चुकी है, मतलब डीएफ को ऐसा लग रहा है कि मतलब जैसे होता है ना ओवर हो जाता है कि हर कोई मेरी लाइफ में, जो मेरी लाइफ में सुख नहीं है। अब जब जिस भी डीएम की ऐसी एनर्जी है ना कि मुझे किसी ने सुख नहीं दिया, मतलब क्योंकि लास्ट में ये भी समझ आया कि जिसको हम सोलमेट कहते थे वो भी एनर्जी ही ले रही थी हमारी, वैम्पायर ही थी, मतलब सारे स्वार्थी ही लोग मिले इस तरह से डीएफ थोड़ी हर्ट है। और बिल्कुल मतलब ऐसा लग रहा है मानो जैसे आ, मेरा जीवन कोरा कागज़ कोरा ही रह गया, क्योंकि कार, कार्मिक उनको फुलफिलमेंट नहीं दे पाते। अब जिन डीएम के पहले से बच्चे वगैरह है तो उनको तो थोड़ा फुलफिलमेंट मिल गया लाइफ में कि चलो भाई एक पार्ट मिसिंग है, बच्चे हैं, घर है, सब कुछ है। लेकिन जिन डीएफ के मतलब बच्चे नहीं है, कुछ नहीं है, जिनकी एज अब मतलब चालीस के नियर जा रही है, अभी भी उनका रियूनियन नहीं है, तो उनको जो है एक तरह से मतलब Revengeful attitude divine masculine के लिए, क्योंकि थ्री डी में वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकती कि मुझे कुछ दो, कि मुझे वैवाहिक जीवन का खुश सुख दो या मुझे माँ बनने का सुख दो, क्योंकि कोई रिश्ता ही नहीं है उनसे। और सोल लेवल पर वो जानती है कि भाई ये मेरा Divine पार्टनर है, अगर किसी का कर्तव्य बनता है तो इसका कर्तव्य बनता है, बट ये फिर भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज से जो है भागता है। तो ऐसे में Divine फेमिनाइन मतलब ऐसा हो गया जैसे मर गया मेरे लिए, बस अब बस, मतलब इसने जो है मतलब मेरी सारी खुशियाँ जो है छीन के थर्ड पार्टी को दे दी, जो कि अपने Divine कनेक्शन को इसने पहचाना नहीं, उसको रिस्पेक्ट नहीं किया, अपने डीएफ को टाइम नहीं दिया। मतलब Divine फेमिनाइन का ऐसा हो गया है कि उनको अब Divine Masculine की गलतियाँ दिख रही है, तो वो प्यार कहीं ना कहीं उड़ गया। ऐसा लगता है कि देखो जिसके ऊपर प्यार हो ना आप उसको निगलेक्ट नहीं कर सकते, बच्चों के ऊपर हो तो बच्चों को निगलेक्ट नहीं कर सकते, माँ के ऊपर हो, माँ किस जिस भी चीज़ पे आप पर किसी का पैशन होता है कि भाई वो पढ़ाई के लिए बड़ा, भगवान के लिए कोई एडिक्टेड होता है, कोई जानवरों के लिए एडिक्ट, तो जिस तरफ आपका शौक़ है आप उसकी तरफ जाते हो। किसी को शराब का एडिक्शन हो जाता है, अगर सच में ये मुझसे प्यार करता तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता कि मेरे शौक़ क्या है या मैं आ, किस चीज़ के लिए मेरा मन तरसता है या और मेरे दुख का कारण क्या है, तो ये कभी उस चीज़ पे फोकस नहीं है। और ये जो खुशियाँ मतलब डीएफ की लाइफ में होनी चाहिए वो छीन के वो किसी और को दे रहा है, थर्ड पार्टी हो या अपना काम हो। तो मतलब इस डीएफ का पार्टनर अगर हो, उसको लाइफ में पार्टनर की ज़रूरत है तो वो पार्टनर कहाँ व्यस्त है। बहुत लोगों की लाइफ में थर्ड पार्टी जो होती है डीएम का काम होता है। फ़िलहाल के लिए ऐसा हो गया है कि डीएम का काम जो है वही थर्ड पार्टी हो रखी है कि उसकी वजह से उसको जो है Divine फेमिनाइन के लिए टाइम ही नहीं है, बिल्कुल टाइम ही नहीं है। अब वो जो है सिर्फ उसका काम और वो काम ही जाने, इस तरह से उसकी हालत हो रखी है। जबकि डीएफ जो होती है गॉडेस लक्ष्मी का उसके अंदर अंश होता है, अगर ये उससे कनेक्टेड हो जाए तो ये सोच भी नहीं सकता कि कहाँ से उसको अपॉर्चुनिटीज़ आएगी, कहाँ से उसका मतलब अबेंडेंस बढ़ जाएगा, जितना समय ये अपने काम को दे रहा है। अगर ये डीएफ को देता है तो वो कहीं से भी अपॉर्चुनिटीज़ जो है उसके <laughs> उसके पास आ जाती है। बट ये जो लॉजिक जो है Divine Masculine समझ नहीं पा रहे और वो जो है फंसे पड़े हुए हैं अपने काम में, थर्ड डायमेंशन में, सारी चीज़ों में। तो डीएफ जैसे जो बहुत असेंड हो चुकी है वो समझ रखी है, वैसे भी तो इसने मेरी लाइफ बर्बादी कर दी, ये टाइम पे आया नहीं और अब मुझे ये क्यों चाहिए। तो इस तरह से Divine फेमिनाइन की एनर्जी होगी कि मैं क्या करूँगी, इसका रायता डालूँगी <laughs> मैं इसका क्या करूँगी, मुझे नहीं चाहिए अभी, अभी रहता है ना तो वहीं पे रहे। इस तरह से Divine फेमिनाइन की एनर्जी होगी। या मैं खुद को बैलेंस करूँगी, जो ये नीडीनेस की एनर्जी है वो समझ रही है कि भाई मैं अपनी नीडीनेस की एनर्जी में आ गई हूँ, मुझे जो है दूसरों के मतलब गुनाह दिख रहे हैं, मेरे डीएम के गुनाह दिख रहे हैं कि उन्होंने जो है टाइम पे एंट्री नहीं मारी मेरे लाइफ में। तो अब जो है मैं हील करती हूँ खुद को। तो बहुत सारी Divine फेमिनाइन अपने आप को बहुत कोई Reiki से, कोई Subconscious हीलिंग से, इस तरह से अपने आप को हीलिंग में लगी हुई है। ओके दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि बहुत सक्सेसफुल आपकी ये TWIN FLAME जर्नी हो तो Reiki ज़रूर सीखिए और डेली inner work का meditation, दो चीज़ें बिल्कुल आपको करनी है जो कि छः हज़ार में आराम से हो जाता है। इतना में आप फर्स्ट लेवल सेकंड लेवल कम से कम Reiki का आपको सीखना चाहिए। इतना आप कर लेते हो ना तो मान लो जंग जीत लिया आपने inner work की, बाकी कोई किसी चीज़ की तरफ आपको देखने की ज़रूरत भी नहीं है। विदाउट inner work भी आपका रियूनियन होता है क्योंकि इस जर्नी में प्रॉपर गाइडेंस मिलता है। लेकिन आप फिर भी अगर Reiki और Subconscious हीलिंग ज्वाइन करते हो तो बहुत सी मुसीबतों से, बहुत सी चीज़ों से आप बच सकते हो। आपकी जर्नी बहुत स्मूथ हो सकती है क्योंकि जन्मों की साधना से जो प्राप्त नहीं होता वो Reiki से, Reiki में कुछ ही दिनों में प्राप्त होता है। ओके, तो जितने ज़्यादा लेवल लेते हैं उतनी आध्यात्मिक ग्रोथ होती है आपकी। ओके, Reiki कोई हठयोग नहीं है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। अगर कोई भी crystal bracelet खरीदना हो, aakashik record, tarot card reading, horoscope reading ये कराना हो या सीखना हो तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। Past life regression, subconscious healing, midbrain activation, music, Kundalini yoga, जिनको भी जो है अपनी TWIN FLAME जर्नी कंफर्म करनी है उनको Reiki सीखना चाहिए। Kundalini yoga का एक meditation है वो ज़रूर करना चाहिए। तो ये सेवन स्टेप आप सात हज़ार में आपका सब कुछ हो सकता है। डेली inner work का meditation, first second level Reiki और कुंडली योगा, इतने में आपका कंफर्मेशन भी हो जाएगा और आपकी inner work में भी आप लग जाओगे। ओके दोस्तों, thank you so much.